Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 14th of August 2021. तो गाइज आज है तारीख 14 अगस्त 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है अर्जेंटीना को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। अगेन अफगानिस्तान क्राइसिस के बारे में चर्चा हो रही है। आपको मालूम होगा पिछले तीन चार महीनों में ये अफगानिस्तान की क्राइसिस के बारे में काफ़ी ज़्यादा चर्चा हुई है और इनफैक्ट अभी दो तीन हफ्ते से ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में कवर किया जा रहा है। तो हो क्या रहा है, अफगानिस्तान के अंदर एक तरफ अफगानिस्तान की गवर्नमेंट है, इनकी सरकार है, और दूसरी तरफ है तालिबान जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तो हुआ क्या है, इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहे हैं और ये लंबे समय से काफ़ी हद तक विवाद चलते हुए नजर आ रहे हैं। आज के टाइम पर अफगानिस्तान के ऊपर तालिबान ने बहुत सारी जगह पर कब्जा कर लिया है। इनफैक्ट यहाँ पर तालिबान की कोशिश यह है कि पूरी तरह से अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा किया जा सके, तो यहाँ पर इसका ये फोकस है। अब उसी को लेकर ये चर्चा हो रही है कि आज के टाइम पर जो ये चिंता है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। तालिबान ने बहुत सारे जो शहर हैं उनको सीज कर लिया है, फ्राइडे में भी यहाँ पर सीज किया है, प्लस वो रेगुलर सीज करता हुआ आ रहा है। अभी यहाँ पर कुछ ही इंच यहाँ पे दूर रह चुका है काबुल से। काबुल क्या है अब, काबुल है अफगानिस्तान की कैपिटल। तो यहाँ पे कोशिश अफगानिस्तान की यही है कि काबुल को बचाया जा सके, क्योंकि जैसे ही काबुल के ऊपर यहाँ पे कब्जा किया जा सकता है उसके बाद आप यहाँ पर सोच सकते हो कि लगभग पूरा अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा हो जाएगा तालिबान का। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर काबुल से अभी थोड़े बहुत दूर है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। उसके बाद जो यूएस हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये सभी लोग चिंता में और उन्होंने अपने ट्रूप्स वगैरह डिप्लॉय कर दिए हैं ताकि वहाँ पे जो सिटीजन्स रह रहे हैं उनको इवैक्यूएट किया जा सके, उनको वहाँ से हटाया जा सके, क्योंकि आज के टाइम पर उन लोगों की जान भी जा रही है, बहुत सारे लोगों की जान जा रही है इस कॉन्फ्लिक्ट के बीच में। ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। जो इवैक्यूएशन ऑर्डर है, जो लोगों को हटाया जा रहा है इधर से, अगर हम बात करें तो लगभग यहाँ पे तालिबान ने अपना कंट्रोल पा लिया है कांदाहार के अंदर। कांदाहार अफगानिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा शहर है, ठीक है। अब इसको इसके अंदर से लोगों को हटाया गया। उसके बाद और भी बहुत सारी जगह यहाँ पे बताई गई हैं, बहुत सारे नाम बताए गए हैं जो कि हमारे लिए कोई इतना मायने नहीं रखते हैं। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से हम पढ़ रहे हैं तो हमारे एग्जाम के लिए इतना मायने नहीं रखते हैं। तो फिर यहाँ पर बहुत सारे शहर के ऊपर यहाँ पे कब्जा कर लिया है, उन शहर के नाम बताए गए हैं। तो आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर जो सिचुएशन अफगानिस्तान के अंदर वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं आने वाले टाइम पर किस प्रकार से जो है ये चीज़ सही होती है। अब आगे आप लोग देख पाओगे ना, ये जो आर्टिकल के अंदर बताया गया है, क्योंकि यहाँ पर आगे मैं इसके बारे में डिस्कशन करूँगा, क्योंकि ये जो आर्टिकल है ना अफगानिस्तान को लेकर, ये आज के न्यूज़पेपर में लगभग चार से पाँच बार कवर किया गया है। और एडिटोरियल सेक्शन पर ये पूरे क्राइसिस के बारे में समझाने वाला हूँ, क्योंकि अगेन देखो हो क्या रहा है ना, हर हफ्ते जो है एक बार एडिटोरियल आ ही रहा है अफगानिस्तान के पूरे क्राइसिस के बारे में, कैसे इन सब की शुरुआत हुई थी, और आप लोगों को बहुत सारे लोगों को मालूम होगा, नहीं मालूम है तो बने रहना, आगे काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। और थोड़ा बहुत अगर वॉइस में चेंज लग रहा हो तो हाँ बिल्कुल होगा, क्योंकि आज थोड़ा सा कोल्ड हो रहा है तो इसको थोड़ा बहुत मैनेज कर लेना। ओके, नाउ बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। तो अगला आर्टिकल बात करता है पेट्रोल का जो कॉस्ट है वो लगभग तीन परसेंट से गिराया गया, कहाँ पर, तमिलनाडु के अंदर। तो आप कह सकते हो एक बजट आया तो उस दौरान जो डीएमके गवर्नमेंट है उसने काफ़ी हद तक पेट्रोल को ऊपर छूट दी, तीन रुपये यहाँ पे कम किए गए। अब यहाँ पर तीन रुपये कम करने से कितना बड़ा यहाँ पर ये मार्जिन क्रिएट हुआ है इसके बारे में हम लोग समझेंगे, ये क्या है मुद्दा एग्जैक्टली। तो यहाँ पे आप देख पाओगे, जो हम लोग इस अनाउंसमेंट के बारे में समझते हैं, जो ये स्टेट टैक्स है पेट्रोल के ऊपर, इसको रिड्यूस किया गया तीन रुपये से। ऑब्वियस ही बात है, जब यहाँ पे पेट्रोल हम लोग परचेस कर रहे हैं, मान लो हम लोग दूसरी कंट्री से, जैसे कि सऊदी अरेबिया हो गया, बाकी जो ये ओपेक कंट्रीज़ होती हैं, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ होती हैं, क्या हो गया, ऑयल प्रोड्यूसिंग एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ होती हैं, ये लोग ऑयल को एक्सपोर्ट करती हैं। क्या डायरेक्टली ऑयल एक्सपोर्ट करती हैं? नहीं, क्रूड ऑयल, कच्चा तेल यहाँ पर एक्सपोर्ट करती हैं। हम लोग क्या करते हैं, इंडिया जो है कच्चा तेल इन कंट्रीज से खरीदता है, खरीदने के बाद यहाँ पे क्या करता है, अपनी कंट्री के अंदर इसको रिफाइन करने के बाद हम लोग बेचते हैं, ठीक है। जो पेट्रोल निकल जाता है तो पेट्रोल यहाँ पे सेल किया जाता है। पेट्रोल के अलावा और भी जो चीज़ें होती हैं उनसे वैक्सीन वगैरह, सॉरी, जो उनसे वैसलीन वगैरह ऐसी चीज़ें बन जाती हैं। बट हम लोग फोकस कर रहे हैं अभी पेट्रोल के ऊपर, ठीक है। तो हमने क्या करा, मान लो हमने दूसरी कंट्री से, जो इंटरनेशनल लेवल पर कंट्रीज़ हैं उनसे हमने पेट्रोल को परचेज़ किया, किसने, इंडिया ने। तो क्या होगा, यहाँ पे हम लोग पैसा पे कर रहे हैं, ठीक है। और आप कह सकते हो पैसा पे करने के बाद अब क्या है, यहाँ पर जो क्राइसिस चलेंगे वो चीज़ हमें भी झेलनी पड़ेगी। आज के टाइम पर आपको मालूम होगा इंटरनेशनल लेवल पर पेट्रोल को लेकर क्या विवाद चल रहा है, ठीक है। ये लोग भी प्राइसेस बढ़ाए पड़े हैं, अब ये लोग भी प्राइसेस बढ़ाएंगे तो ऑब्वियसली बात है हम लोगों को भी यहाँ पर दाम बढ़ाने पड़ जाएंगे। तो इंडिया के अंदर मान लो हमने पेट्रोल परचेज कर लिया, अब यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट है। अब पेट्रोल जब परचेज़ कर लिया है तो हमारी कंट्री के अंदर जब हम लोग, जो सरकार है हमारी जब पेट्रोल देगी हम लोगों को, तो उसमें सेंटर भी टैक्स लगाएगा, ठीक है, स्टेट भी टैक्स लगाएगा। तो सेंट्रल भी टैक्स लगाता है, स्टेट भी टैक्स लगाता है, इसकी वजह से इसके दाम और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे अभी क्या है, जो स्टेट वाला टैक्स है, यानी कि जो तमिलनाडु का स्टेट टैक्स है, उन्होंने जो है एक तरीके से टैक्स के अंदर थोड़ा बहुत रिडक्शन किया है, तीन रुपये पर लीटर यहाँ पे घटा दिया है। लेकिन तीन रुपये पर लीटर तो आप समझ सकते हो अचानक से काफ़ी भारी भरकम अमाउंट गिराया है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, जब आप सोच देखते होंगे, आपने देखा भी होगा, जब एक रुपये लीटर बढ़ जाता है या कुछ रुपये लीटर बढ़ जाता है तो रातों में लाइन लग जाती है, बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है पेट्रोल को लेकर। तो तीन रुपये लीटर यहाँ पर गिराए, तीन रुपये पर लीटर जो है रिडक्शन किया गया है। अब यहाँ पर हम लोग समझेंगे इससे टैक्स के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। पहले तो आप ये देख सकते हो टैक्स को काटा गया है, ठीक है, टैक्स थोड़ा सा कम कम किया गया है। अब आप कह सकते हो पंद्रह परसेंट जब टैक्स लिया जा रहा है, मतलब thirteen point zero two percent करके ऐसा यहाँ पे देखने को मिला है पर लीटर, तो इसको कम करके eleven point five two पर लीटर कर दिया है, यानी कि तीन रुपये कम कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो जो पेट्रोल डीजल के टैक्सेस हैं, ये लगभग जो स्टेट है यानी तमिलनाडु, इसके रेवेन्यू के अंदर, इसकी इनकम के अंदर कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, बाईस हज़ार से लेकर तेईस हज़ार रुपये तक यहाँ पर ये इनकम, तेईस हज़ार करोड़ तक यहाँ पे इनकम जनरेट करते हैं तमिलनाडु के लिए। अब यहाँ पे आप कह सकते हो ऑब्वियस सी बात है, जब यहाँ पे पेट्रोल के प्राइस को एक तरीके से कम किया गया, टैक्स को कम किया गया, तो इससे जो तमिलनाडु की सरकार है इसको इनकम के अंदर भी इफेक्ट पड़ेगा। बिल्कुल यहाँ पे इनका इनकम रेवेन्यू भी लॉस होगा थोड़ा सा, लगभग बोला जा रहा है one thousand one hundred and sixty crore रुपये का यहाँ पर ये टैक्स रिडक्शन की वजह से रेवेन्यू इनका लॉस होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। ऑब्वियसली बात है ये रेवेन्यू लॉस हो रहा है क्योंकि उन्होंने पैसे घटा दिए हैं। यहाँ पे अगर बिल्कुल सेम रहता तो इनका पैसा पूरा आता, या फिर इसको बढ़ा देते तो पैसा ज़्यादा आता, तो इस वजह से यहाँ पर अभी थोड़ा सा रेवेन्यू कम होता हुआ नज़र आएगा। यह है कंप्लीट आर्टिकल। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। यही पिक्चर को पूरे आर्टिकल के अंदर एक्सप्लेन किया गया है, पीडीएफ आपके पास आ ही जाती है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। हाँ, पीडीएफ की बात करिए मैंने तो एक चीज़ और याद रखना कि देखो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि पीडीएफ नहीं है, पिछली पीडीएफ कहाँ है, तो टेलीग्राम पर देखो पीडीएफ मैं डेली बेसिस पर प्रोवाइड करवाता हूँ, लेकिन जो ये पीडीएफ है वो 24 घंटे के लिए रहती है। मान लो आज 14 अगस्त है तो अभी न्यूज़पेपर एनालिसिस अपलोड हो जाएगा, उसके बाद सात साढ़े सात के बीच में आपको ये न्यूज़पेपर की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अब उसके बाद जब ये सात साढ़े सात बजे के बीच में अपलोड होगी तो ये कल सुबह सात साढ़े सात बजे तक रहेगी। तो इस टाइम पीरियड में आप लोग इसको डाउनलोड करके रख लिया करो अपने पास, जहाँ भी आप स्टोर करना चाहो, लैपटॉप मोबाइल फ़ोन, वहाँ पे स्टोर करके रख लिया करो। मुझे इसको डिलीट करना पड़ जाता है, कुछ कॉपीराइट इशूज़ हैं, ठीक है, अदरवाइज़ हम लोग कॉपीराइट वायलेशन करते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे क्या है कि अगर पीडीएफ फिर लंबे समय तक रहती है तो फिर इससे दिक्कत भी क्रिएट हो जाएगी। तो इस वजह से क्या है, आप लोग डाउनलोड करके अपने पास स्टोर करके रख लिया करो। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। आपको 24 घंटे का टाइम मिल रहा है, कभी भी मतलब थोड़ा सा टाइम निकालना है, ठीक है, बस पाँच मिनट निकालना है, उसको डाउनलोड कर लिया है और डाउनलोड करने के बाद उसको स्टोर कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब जो अगला आर्टिकल है ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो मैन एंड एनिमल कॉन्फ्लिक्ट ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है, आपने सुना भी होगा और इसके ऊपर पहले क्वेश्चन पूछ चुका है मेंस में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होता क्या है एग्जैक्टली, पहले हम लोग इसको समझेंगे। नाम से आप समझ में आ रहा होगा आप लोगों को, मैन यानी इंसान और जानवर के बीच में विवाद क्रिएट हो गया है, मतलब लड़ाइयाँ हो रही है। अब लड़ाइयाँ कैसे होंगी, ये क्या है इसके पीछे के रीज़न, इसको हम लोग समझेंगे। तो केरला ने यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर स्टेप उठाया है। लगभग तेरह स्टेट यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये फॉरेस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। एक तरीके से आप कह सकते हो इस प्रकार से प्लानिंग की जाएगी कि जो ये मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है वो कम से कम देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर इसके ऊपर ये वर्क करता हुआ नजर आ रहा है केरला। ठीक है, पहले हम लोग समझेंगे ये मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्या है, फिर उसके बाद हम लोग ये केरला का ये स्टेप समझेंगे। ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, और क्योंकि यहाँ पे आपके एनवायरनमेंट का जो सेक्शन है उसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इनफैक्ट डायरेक्टली UPSC ने सिलेबस के अंदर मेंशन कर रखा है man animal conflict, human wild life animal conflict, तो आपको इसको पढ़ना ही होगा हर हाल में। अब यहाँ पे देखो, पहले हम लोग समझते हैं इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि जो वाइल्ड एनिमल्स हैं और जो ह्यूमन्स हैं इनके बीच में इंटरेक्शन होना है। अब ये जो इंटरेक्शन हो जाता है इसकी वजह से इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो यहाँ पे फॉरेस्ट है, ठीक है, फॉरेस्ट के पास में यहाँ पर मान लो यहाँ पे खेती बाड़ी हो रही है, जो किसान भाई लोग हैं यहाँ पर अपनी खेती कर रहे हैं। क्या हुआ, यहाँ पे फॉरेस्ट के अंदर अच्छे से फेंसिंग वगैरह है नहीं, तो क्या होगा, जो ये एलिफेंट है वो यहाँ पे घूम रहे हैं, ऑब्वियस बात है फॉरेस्ट के अंदर सारे जानवर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो एलिफेंट है, एलिफेंट मान लो यहाँ पे गलती से फॉरेस्ट से बाहर निकल आया। फॉरेस्ट से बाहर निकलने के बाद यहाँ पर ये खेत के अंदर घुस गया। अब यहाँ पे खेत इसने बर्बाद करना चालू कर दिया है, ठीक है। तो क्या होगा, ये जो फार्मर ऑब्वियसली बात है इस खेत को बचाएगा, ये उसके लिवलीहुड है, ये बचाएगा तो जाकर ये क्या करेगा, इसको भगाएगा, ये नहीं भागेगा तो ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। तो इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल जाते हैं और सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाती है कभी कभी जो होता है, या फिर इंसान की डेथ हो जाती है इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर, कभी यहाँ पर इंसान एनिमल को मार देता है, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है, खासकर जो टाइगर तेंदुआ होता है इनके साथ बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, तेंदुओं को बहुत ज़्यादा मार दिया जाता है, ठीक है। तो ये मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ये बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस I hope आप इसका मतलब समझ गए होंगे। इसके पीछे के कारण है पहला तो अर्बनाइजेशन। देखो आप लोग क्या कर रहे हो, अब आज के टाइम पर ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, लोग पूरी तरह से सेटल होते जा रहे हैं, सभी जगह पर घर बनते जा रहे हैं, फॉरेस्ट काट काट के लोग रह रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है जब फॉरेस्ट काट काट के लोग रहेंगे तो जानवर कहाँ जाएंगे, वो बाहर निकल कर आएंगे। जब निकलेंगे वहाँ से फॉरेस्ट से, अपने घर से बाहर निकलेंगे तो क्या होगा, मैन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद ट्रांसपोर्ट नेटवर्क बनाया जा रहा है, बहुत लगातार आप कह सकते हो कंस्ट्रक्शन जारी है, रोड रेल नेटवर्क्स बनाए जा रहे हैं फॉरेस्ट के थ्रू, तो इससे भी जो ये एनिमल्स कॉन्फ्लिक्ट है ये बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता है। बहुत सारे एनिमल्स मर जाते हैं इसके अंदर, एक्सीडेंट्स के अंदर इंजर्ड हो जाते हैं। ये आप कह सकते हो, आपने देखा होगा रेलवे गाड़ी के थ्रू, यानी रेलगाड़ी के थ्रू काफ़ी सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद पॉपुलेशन की बात करें तो यहाँ पर आज के टाइम पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है, लोगों की। और जब लोगों की पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है, ह्यूमन सेटलमेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा बनते हुए नजर आ रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेस्ट काटे जा रहे हैं, लोकल पीपल जो है पास में ही रह रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे भी यहाँ पर एक मैन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी हद तक बढ़ता हुआ नजर आता है। उसके बाद इसके अंदर आप लोग और भी बहुत सारे कारण ऐड कर सकते हो। मैंने तीन कारण ऐड करे हैं। आप लैक ऑफ फेंसिंग ऐड कर सकते हो, ठीक है, lack of forest management add कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फेंसिंग वगैरह नहीं होगी, उसकी वजह से भी यहाँ पर भी एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल जाता है। और सबसे ज़्यादा ऐसे ही देखने को मिलता है कि फेंसिंग वगैरह ना होने की वजह से फॉरेस्ट के अंदर क्या होता है कि ये एनिमल और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं। तो अभी यहाँ पर केरला सरकार इसी चीज़ को लेकर स्टेप उठा रही है कि ये लोग यहाँ पर फॉरेस्ट के ऊपर पूरी तरह से अच्छी तरीके से मैनेजमेंट करने वाले हैं, एडिक्वेट कंपनसेशन भी दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद स्टेप्स बहुत सारे उठाए जाएंगे कि वहाँ पर एक तरीके से प्रोग्राम वगैरह चलाया जाएगा ताकि जो है ये ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है इसको ये लोग कम से कम कर सकें। ओके, तो एक छोटा सा स्टेप यहाँ पर बोला जा रहा है। आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब ये आर्टिकल, ये आर्टिकल आप देख रहे हो उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इस आर्टिकल के अंदर एक केस के बारे में चर्चा हो रही है और वो केस जो है लगभग नाइनटीन नाइन्टीज़ का केस है। तो अब यहाँ पे हम लोग इसको समझेंगे। यहाँ पे चर्चा हो रही है इसरो जासूसी कांड के बारे में, इसरो स्पाई केस के बारे में। अब ये इसरो स्पाई केस क्या है, पहले तो हम लोग देख लेते हैं न्यूज़ में ये क्यों है, फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे इस केस के अंदर क्या हुआ था। नंबी नारायण जी का आपने नाम सुना होगा, उनको एक तरीके से गलत तरीके से टारगेट किया गया, उनकी इमेज ख़राब करी गई थी। आगे हम लोग समझेंगे इसके बारे में। सबसे पहले यहाँ पर न्यूज़ में इसलिए है कि जो भी चार एक्यूज पर्सन थे इसरो केस के अंदर, ठीक है, ये जो इसरो का जासूसी कांड था इसके अंदर चार एक्यूज पर्सन थे जिनको ऊपर लांछन लगाए गए थे, तो उनको अभी एक एंटीसिपेटरी बेल मिल चुकी है, उनको अभी आराम से वो एक तरीके से रिलीज़ हो चुके हैं एक बेल पर, तो ऐसा यहाँ पे बोला गया है। बट अब क्या है, अब हम लोग यहाँ पर समझेंगे ये इसरो स्पाई केस क्या है। यहाँ पे आप देख पाओगे हाईकोर्ट का एक स्टेटमेंट है कि इनकी जो उम्र है, ये जो चार लोग एक्यूज पर्सन हैं जिन्होंने ये काम किया था, जिन्होंने नंबी नारायण जी को एक तरीके से गलत तरीके से ट्रीट किया, तो इनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, इनको जेल नहीं किया जा सकता, ऐसा यहाँ पे बोला गया, हाई कोर्ट के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया। चलो वो बात अलग है, बट हम लोग पहले इस केस को समझेंगे। नाउ ये जो पिक्चर है ना, इस पिक्चर के थ्रू आप लोग बहुत ईजिली इसको समझ पाओगे। ये आर्टिकल बहुत बार न्यूज़ में आ चुका है, ठीक है, बहुत बार, मतलब जितनी बार सोच सको उतनी बार कम है, इतनी बार न्यूज़ में कवर हो चुका है और इम्पॉर्टेंट है। तो ISRO, Indian Space Research Organisation, ये आपको ध्यान रखना है, नाम पता होगा सबको। होता क्या है, ये कहानी शुरू होती है 1994 से, ठीक है, और पहले 1991 से यहाँ पर ये पूरी की पूरी कहानी शुरू होती है। 1991 में क्या होता है कि हम लोग एक तरीके से रॉकेट वगैरह डेवलप कर रहे होते हैं और ख़ासकर हमारे पास एक जीनियस साइंटिस्ट थे नंबी नारायण साहब, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से रॉकेट वगैरह को डेवलप किया जा रहा होता है। चलो रॉकेट को डेवलप कर लेते हैं। अब रॉकेट को डेवलप करने के बाद हमें एक टेक्नोलॉजी चाहिए होती है, उसको बोला जाता है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। जब तक ये टेक्नोलॉजी नहीं मिलेगी तब तक हम लोग अपने रॉकेट को उड़ा नहीं सकते, क्योंकि हमने रॉकेट तैयार कर लिया लेकिन इसके अंदर जो ईंधन का काम करने वाला है वो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी करेगी। और ये जो क्रायोजेनिक है ना, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा ये होता क्या है क्रायोजेनिक। तो यहाँ पे क्या है कि ये हम जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी है ये हम लोग सोचा कि हम लोग परचेज़ कर ले रहे हैं दूसरी कंट्री से। हमने सोचा परचेज़ कर लेते हैं, चलो, तो हम लोग गए रशिया के पास। रशिया से हम लोगों ने, हमारी सरकार ने परचेज़ करा था उस समय, परचेज़ करने की कोशिश करी। उसके बाद यूएसए के से हमने परचेज़ करने की कोशिश करी, ठीक है। यूएसए से हमने परचेज़ किया ही नहीं, क्यों? क्योंकि यूएसए बहुत ज़्यादा दाम में ये एक तरीके से पूरा का पूरा ये टेक्नोलॉजी हमें प्रोवाइड करवा रहा था। और वहीं पे बात करें रशिया जो है बहुत कम दाम में ये टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवा रहा था। मैं सारी छोटी छोटी चीज़ें नहीं बता रहा हूँ कि कितने दाम में ये सब चीज़ें, ठीक है, मैं आपको ऊपर से बता रहा हूँ इस केस को कि आप लोग थोड़ा सा इसको समझ पाओ। तो रशिया हम लोग को बहुत कम दाम में ये टेक्नोलॉजी दे रहा था। अब ऑब्वियस सी बात है, जब रशिया हमें कम दाम में टेक्नोलॉजी देगा, यूएसए को बिल्कुल सही लगेगा नहीं, क्योंकि यूएसए चाहता है यूएसए को यूएसए यूएसए चाहता है कि हमसे खरीदा जाए, ठीक है, और ये ज़्यादा पैसे में भी दे रहे थे, तो हम लोग ऑब्वियस सी बात है हम लोग इससे खरीदेंगे नहीं, सब सेम चीज़ यहाँ से मिल रही है तो हम लोग यहाँ से खरीदेंगे, रशिया से खरीदेंगे। तो ये चीज़ यहाँ पर यूएसए को पची नहीं, और यूएसए नहीं चाहता था कि हाँ इंडिया के पास ये क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी भी आए। तो यहाँ पर एक पूरा मुद्दा रचा गया और इंडिया के अंदर बवाल हो गया इसके पीछे, ठीक है। इंडिया के अंदर उस समय क्या बवाल हुआ, ये देखो मामला चल ही रहा है, हम लोग क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी को खरीदने की सोच रहे हैं रशिया से। रशिया ने, रशिया के ऊपर यूएस ने काफ़ी दबाव डाल दिया। यूएस ने बोला कि देखो यार इंडिया को ये टेक्नोलॉजी नहीं बेचनी है, ठीक है। तो यहाँ पर रशिया ने ये सारी चीज़ बातें रखी। तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे उस समय, उन्होंने भी यहाँ पर एक सुझाव दिया। उन्होंने बोला चलो ठीक है, आप यूएस के दबाव में आ रहे हो, हमें टेक्नोलॉजी यहाँ पर ये मत दो, लेकिन क्या है कि आप लोग टेक्नोलॉजी मत दो, मतलब इसका जो गाइडेंस वगैरह है वो सब चीज़ें तो हम लोगों को मिल सकता है, ठीक है। एक पूरा बनाया बनाया बना बनाया पूरा का पूरा ये क्रायोजेनिक इंजन हम लोग को दे दो, पूरा बना बनाया, वो खोल खाल के हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। हमारे पास ऐसे साइंटिस्ट हैं जैसे नम्बी नारायण जी जैसे साइंटिस्ट हैं जो कि उसको खोल खाल के समझ लेंगे ये क्या टेक्निक इस्तेमाल हुई है, ठीक है। ऐसा यहाँ पर रशिया से बोला गया। रशिया ने बोला हाँ ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना अभी भी हमारे पास क्रायोजेनिक इंजन आया नहीं है। रशिया ने बोल दिया कि हाँ ये काम कर सकते हैं, लेकिन हुआ क्या, इंडिया के अंदर उस समय बवाल क्रिएट हो गया। अक्टूबर 1994 हुआ था, ये कहानी शुरू हुई थी 1991 से, अब आता है अक्टूबर 1994। तो यहाँ पे एक आ, महिला है जिनका नाम है मरियम रशीदा, ठीक है, मालदीवियन नेशन है, मालदीवियन नेशनल है, इनको अरेस्ट किया गया तिरुवनंतपुरम में। अब इनको अरेस्ट किया गया, अरेस्ट करने के बाद यहाँ पर यह पता चला कि इस वीमेन ने, इस वीमेन के पास कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, एक तरीके से डॉक्यूमेंट्स या कह सकते हो आप, कुछ डिज़ाइन है, ठीक है, स्पेस वगैरह के डिज़ाइन है। अब यहाँ पर इस महिला को जब पकड़ा गया, इस महिला से बोला गया कि ये सब क्या है, तो इस महिला ने जो है यहाँ पर बोला कि ये जो डिज़ाइन है एक तरीके से ये डिज़ाइन क्या है, ये इसरो के स्पेस के डिज़ाइन है, और ये जो डिज़ाइन है बेसिकली वो ये बेचने जा रही है पाकिस्तान को। और ये डिज़ाइन कहाँ कैसे आए इसके पास, तो वो आए हैं नम्बी नारायण जी के, ठीक है, किन से आए हैं, इनके थ्रू यहाँ पर ये डिज़ाइन इनके पास आए हैं और ये बेचने जा रही है पाकिस्तान को। अब यहाँ पर ये मुद्दा काफ़ी बढ़ चुका था, बोला गया कि देखो मतलब कि इंडिया जो है या खासकर नम्बी नारायण जी ये धोखा कर रहे हैं इसरो के साथ, इसरो की जो टेक्नोलॉजी है ये जो है पाकिस्तान को बेचते हुए नज़र आ रहे हैं, पाकिस्तान को यहाँ पे दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं कि यहाँ कैसे कैसे यहाँ पर इंडिया के अंदर काम हो रहा है इसरो के अंदर। तो ये चीज़ें यहाँ पर ये देखने को मिली, हालांकि ऐसा कुछ था नहीं, ठीक है, ये पूरा का पूरा षड्यंत्र रचा गया था। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये मैंने आपको बताया उसके बाद जैसे ही यहाँ पर पुलिस को ये पता चला तो ये भागती भागती पुलिस गई इनके घर पर, इनको फटाफट अरेस्ट किया। और अरेस्ट करने के बाद आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर इनकी जो इमेज वगैरह ख़राब हो चुकी थी दुनिया भर में, और फिर उसके बाद इनको खूब मारा भी गया। अब खूब मारने के बाद रिलीज़ कब करेगा ये, तो जनवरी 1995 में इनको जेल से रिलीज़ किया गया। फिर सीबीआई की एक बैठक बैठी, सीबीआई ने एक रिपोर्ट जारी करी और सीबीआई ने रिपोर्ट जारी करने के बाद ये बताया उस रिपोर्ट में कि इनके ऊपर मतलब इन्होंने कोई ऐसा काम किया ही नहीं है, ऐसी कोई बात ही नहीं है, ठीक है। इन्होंने कोई यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी वगैरह वो लीक नहीं करी है, कोई रिसर्च पेपर इन्होंने नहीं बेचे हैं, वो नहीं पता उस महिला के पास कैसे रिसर्च पेपर आ गए, लेकिन इन्होंने यहाँ पर कुछ नहीं किया है, ठीक है। ये चीज़ पता चलती है सीबीआई को, ठीक है। सीबीआई इस चीज़ को एक्सपोर्ट एक्सेप्ट करती है और उसके बाद इनके ऊपर से जितने भी लांछन थे सबको हटा दिया जाता है। हालांकि इमेज पूरी तरह से ख़राब हो ही चुकी थी दुनिया भर में। उसके बाद एनएचआरसी जो है इनको अवार्ड देता है, फिर इनको बहुत पैसा दिया जाता है, 10 लाख का अवार्ड देता है। इनकी मांग थी 1 करोड़ रुपए की कि देखो बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है मुझे, मेरी इमेज को डैमेज हुआ है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो सुप्रीम कोर्ट ने जो है स्टेट को डायरेक्ट किया कि आप लोग इनको कंपनसेशन पे करो, ठीक है। फिर उसके बाद आप कह सकते हो कि इनको कंपनसेशन पे भी किया गया है। अभी जो है सितंबर 2018 के अंदर भी इनको कंपनसेशन दिया गया था, बट फिर उसके बाद ये चर्चा में है लगातार, क्योंकि ये पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पहुंचकर इन्होंने बोला जो वो पुलिस वाले हैं, जिन पुलिस वालों ने इनको अरेस्ट किया गया, अरेस्ट किया था और इनको मारा था बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। तो उन्हीं पुलिस वालों को अरेस्ट किया गया था, ठीक है। तो उन्हीं पुलिस वालों को अभी एंटीसिपेटरी बेल मिल चुकी है, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा हो रही है। तो उन चार लोग वो एक्यूज थे, तो उनको एक तरीके से अरेस्ट तो किया गया था, बट अभी एंटीसिपेटरी बेल मिल चुकी है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। हाँ, एक चीज़ और मैंने आपको बताया, ये जो रॉकेट है इसमें हमें चाहिए थी क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी क्या होती है, इसके अंदर जो फ्यूल होता है, मान लो कोई लिक्विड है, कोई पानी है, हमने मान लो पानी है, पानी को हमें ठंडा करना है, ठंडा करेंगे हम, ज़्यादा ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा करेंगे तो क्या होगा, वो एक पर्टिकुलर टाइम पर वो बर्फ़ बन जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही होता है। लेकिन क्या है, हम लोगों को उसको ठंडा भी रखना है प्लस बर्फ़ भी नहीं बनने देना है, ठीक है। ठंडा भी रखना है, ठंडा भी लगातार करना है और बर्फ़ भी नहीं बनने देना है। तो उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर ये क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। ये है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी और इसकी वजह से जो इसरो है वो काफ़ी पीछे पहुँच चुका था। हमने अपने रॉकेट्स तैयार कर लिए थे, हमारे पास ये ईंधन मिल जाता तो हम जल्दी लॉन्च कर देते, लेकिन इसको हम लोगों ने लगभग चौदह साल बाद खुद बनाया इस टेक्नोलॉजी का। आ, किसी कंट्री से हमने इसको नहीं लिया क्योंकि ये सब कंट्री के अंदर क्रिएट हो गया था। फिर उसके बाद यहाँ पर किसी कंट्री ने इसको दिया ही नहीं। फिर उसके बाद चौदह साल तक यहाँ पर खुद ये टेक्नोलॉजी डेवलप करी गई इसरो के द्वारा। फिर उसके बाद हमने अपने खुद को रॉकेट को ये चलाया है। ओके, तो आपको ध्यान रखना है, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। ज़्यादा लंबा है लेकिन ये केस समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो इस केस के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, बट मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है छोटा सा, ठीक है।
नाउ यहाँ पर है एक छोटा सा आर्टिकल, माइक्रो प्लास्टिक आइटम्स को बैन किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। गवर्नमेंट ने एक रूल्स को नोटिफाई कर लिया है। रूल्स है plastic waste management amendment rules 2021। तो प्लास्टिक वेस्ट को जो है मैनेज किया जाएगा। आप कह सकते हो कि अगले साल जुलाई नेक्स्ट ईयर तक जो ये मैन्युफैक्चरिंग है प्लास्टिक प्रोडक्ट्स की, इसको पूरी तरह से बैन कर दिया जाएगा। प्लास्टिक प्रोडक्ट्स के अंदर बहुत सारे प्लास्टिक वाले प्रोडक्ट्स आते हैं, for example earbud, plastic sticks, plastic flag, ice cream stick, thermocol, decoration plates, cups और भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं यार, forks, spoons, knife, straws, trays, wrapping, packing films, अरे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इन सब चीज़ों को यहाँ पर यह बैन करने की बात कर रहे हैं, ठीक है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक के ऊपर तो हम लोग पहले से ही काम कर रहे हैं, बट यहाँ पे प्लास्टिक्स को बैन करने की बात करी गई क्योंकि एनवायरनमेंट के लिए ये एक बहुत बड़ा खतरा देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग प्लास्टिक यहाँ पे यूज़ कर रहे हो, उसको रिसाइकिल कर लो, रीयूज़ कर लो, तो, तो थोड़ा बहुत यहाँ पर चीज़ें मेंटेन होती भी नज़र आएंगी, बट आप लगातार इनका प्रोडक्शन करोगे तो ये एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं बहुत बुरा प्रभाव डालती हुई नज़र आएंगी। उसी चीज़ को देखते हुए जो हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री हैं, फ्राइडे में उन्होंने एक रूल्स को नोटिफाई किया है, plastic waste management amendment rules 2021, जो कि काम करेगा प्लास्टिक आइटम्स को बैन करने के लिए, प्लास्टिक आइटम्स को रोकने के लिए यहाँ पर ये पूरी तरह से वर्क करने वाला है। जो ये प्लास्टिक पैकेजिंग वेस्ट है, आज के टाइम पर ये पूरी तरह से कवर नहीं किया गया है। एक तरीके से आप कह सकते हो सिंगल यूज़ प्लास्टिक के ऊपर हम लोग वर्क कर रहे हैं, बट अभी यहाँ पर क्या है कि सारी प्लास्टिक्स को हम लोग को बैन करना ही होगा और हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द हम लोग जो है इनको बैन करें। और करेंटली आज के टाइम पर जो ये रूल्स हैं ना, ये बहुत सारी चीज़ों के ऊपर रोक लगाते हैं, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग, इंपोर्टिंग, ठीक है, distribution, sale and use of carry bags, ठीक है, जो भी ये प्लास्टिक है इनके ऊपर इनकी मैन्युफैक्चरिंग ना हो, इंपोर्टिंग ना हो, स्टॉकिंग ना हो, कोई स्टॉक करके ना रखे, डिस्ट्रीब्यूशन ना हो, इनके ऊपर आज के टाइम पर हम लोग वर्क कर रहे हैं ऑलरेडी। लेकिन अभी यहाँ पर कोशिश है कि इसको थोड़ा सा और ज़्यादा स्ट्रिक्ट किया जाए। और आज के टाइम पर क्या हो, जो प्लास्टिक मटेरियल्स हैं जो कि स्टोर करने के लिए, पैकिंग करने के लिए, सेल करने के लिए यूज़ करे जा रहे हैं, गुटखा हो गया, टोबैको, पान मसाला, इन सबको पूरी तरह से बैन किया जाए क्योंकि हेल्थ के ऊपर भी इनफैक्ट बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा इसका। तो ये चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। उसके बाद हमारा भी एक मिशन है, स्वच्छ भारत मिशन, हम लोग उस, उसकी तरफ भी बढ़ना है, उसको भी फॉलो करना है और उसकी वजह से भी हम लोग जो है यह प्लास्टिक को एलिमिनेट करते हुए नजर आएंगे हम लोग अपने एनवायरनमेंट से। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद एक, एक दो छोटे छोटे आर्टिकल यहाँ पे स्टेटमेंट ही दी गई हैं, एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है। जहाँ पे एग्जाम पर्सपेक्टिव से चीज़ इंपॉर्टेंट होगी डेफिनेटली मैं कवर करूँगा। यहाँ पे एक आर्टिकल दे रखा है, इंपॉर्टेंट है ये, न्यू म्यूजियम्स बन रहे हैं किसके ऊपर, जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर नहीं, on Jammu and Kashmir, on Gautam Buddha, on freedom struggle, मतलब इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग यहाँ पर इन म्यूजियम्स को बनाया जा रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे कि ये जम्मू एंड कश्मीर म्यूजियम है तो ये इसके अंदर कैप्चर किया जाएगा जो जम्मू एंड कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, आप कह सकते हो कि इसका एसेंस क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे बताया जाएगा। जो ये नया म्यूजियम है on Jammu and Kashmir, Gautam Buddha, Indian armour, तो एक फ्रीडम स्ट्रगल हमारा, ये बोला जा रहा है अगले साल तक ये कंप्लीट हो जाएगा। इन म्यूजियम्स को कंप्लीट कर देंगे अगले साल तक। अब ये स्टेटमेंट दिया है हमारे कल्चर मिनिस्टर ने।
ठीक है, जो कि जी किशन रेड्डी साहब हैं आज के टाइम पर। जो ये म्यूज़ियम है on the Jammu and Kashmir, इसको सेटअप करने वाले हैं हम लोग। लगभग इसके अंदर तेरह करोड़ रुपए की कॉस्ट लगेगी। ये सेटअप किया जाएगा कैपिटल के अंदर, यानी कि न्यू दिल्ली के अंदर इसको सेटअप किया जाएगा। और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगी जो कि जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख के रीजन का एसेंस बताएगी, ठीक है, जो कि एक इंटे भारत का एक इंटीग्रल पार्ट है हमारे नेशन का। तो इसकी यहाँ पर एसेंस बताएगा, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, वो सारी चीज़ें हम लोगों को इस म्यूज़ियम के अंदर देखने को मिल जाएगी। प्री हिस्टोरिक टाइम से लेकर आज के टाइम तक जितनी भी अनहर्ड स्टोरीज़ है जो कि लोगों को नहीं पता है, वो सब चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलेंगी उस म्यूज़ियम के अंदर, ठीक है, regarding Jammu and Kashmir and Ladakh. उसके बाद जो मिनिस्ट्री है यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है, इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर ये तो जम्मू एंड कश्मीर वाला म्यूज़ियम अलग हो गया, उसके अलावा भी लगभग पांच अदर म्यूज़ियम्स को सेटअप किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो ये सारे म्यूज़ियम सेटअप करने वाले हैं इस साल तक या फिर अगले साल तक। तो एक म्यूज़ियम होगा गौतम बुद्धा के ऊपर, तो आप कह सकते हो जो ये गौतम बुद्धा के ऊपर म्यूज़ियम होगा इसके अंदर कॉस्ट लग रही है सेवन पॉइंट फाइव करोड़ तक की। इसको जो है इस साल यहाँ पे बोला जा रहा है, देखते हैं एस्टेब्लिश या फिर सेटअप करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस म्यूज़ियम के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं और इस म्यूज़ियम का साइज़ वगैरह बताया गया है, साइज़ वगैरह पढ़ना बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर जो है एक तरीके से गौतम बुद्धा की रिलेटेड चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि गौतम बुद्धा फोकस कर रहे हैं रिलीजियस के ऊपर, ट्रेडिशनल एस्पेक्ट्स के ऊपर, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के ऊपर यहाँ पर आप कह सकते हो इस म्यूज़ियम के अंदर आपको चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है एक फर्स्ट ऑफ काइंड म्यूज़ियम है बुद्धा के ऊपर जो ये बनाया जा रहा है। ये जो नया म्यूज़ियम है ये लगभग 200 ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, फर्स्ट सेंचुरी सी से लेकर नाइनटीन सेंचुरी सी तक, जैसे कि स्टोन हो गया, bronze, sculpture, terracotta, heads, costume, जो पुराने ज़माने की चीज़ें थी वो यहाँ पर देखने को मिलेंगी। यहाँ पे म्यूज़ियम का आप फ़ायदा पूरी तरह से उठा सकते हो। उसके बाद और भी म्यूज़ियम्स के ऊपर वर्क किया जाएगा आने वाले टाइम पर, बट जो पॉपुलर हैं वो दो म्यूज़ियम्स आज के टाइम पर आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि एक जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर है, एक गौतम बुद्धा के ऊपर है, ठीक है। तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो पेज नंबर इलेवन पर आएंगे तो ये सारे आर्टिकल बकवास हैं, यहाँ पे आप लोग इनको छोड़ सकते हो पूरी तरह से। पेज नंबर ट्वेल्व पर आएंगे तो एक आर्टिकल यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जो कि कोविड से रिलेटेड हैं। ये आर्टिकल चर्चा करता है A B P M G A Y scheme के बारे में। ये स्कीम क्या है तो आपको इसका नाम ज़रूर ध्यान रखना है। इसका नाम है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो यहाँ पर इसने लगभग दो हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ रुपए दिए हैं, किसके लिए? कोविड नाइन्टीन ट्रीटमेंट के लिए। अभी नहीं दिए हैं, ये पहले लगा चुका है पैसा इस स्कीम के थ्रू। तो हम लोग इसको समझेंगे। जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट एक तरीके से उनका यूनियन गवर्नमेंट का हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है, यही है हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम जिसको यहाँ पे सरकारी स्कीम बोला गया है, सरकारी health insurance scheme A P P M G A Y, जो कि मैंने आप लोगों को बताया है। अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करें twenty point three two lakh जो कोविड टेस्ट हैं, उसके बाद सेवन पॉइंट ज़ीरो एट लाख एक तरीके से ट्रीटमेंट है, वो सब ऑथराइज़ करे गए इस स्कीम के अंडर में साल दो हज़ार बीस से लेकर साल दो हज़ार इक्कीस तक। टाइम पीरियड था अप्रैल दो हज़ार बीस से लेकर जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक। इसके अंदर जो कॉस्ट लगी है वो लगभग दो हज़ार सात सौ चौरानवे यानी two thousand seven hundred 94 करोड़ रुपए की यहाँ पे कॉस्ट लगी है इसके अंदर, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे, बस खाली एक आइडिया रखना है। ये जो स्कीम है ये कौन सी है, ये एक तरीके से इंश्योरेंस स्कीम है, हेल्थ को लेकर वर्क करती है। कौन सी स्कीम? आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो यहाँ पर यह हेल्थ सेक्टर को लेकर वर्क करती हुई नज़र आती है। तो इसके अंदर कितना पैसा खर्चा गया है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है, अदरवाइज़ बाकी इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पर छोड़ भी सकते हो। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे एक आर्टिकल है और इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। आर्टिकल के अंदर बताया जा रहा है सरकार ने अलाउ कर दिया है जीएम सोय मील इंपोर्ट। जीएम मतलब जेनेटिकली मॉडिफाई सॉइल मील इंपोर्ट यहाँ पर बोला गया है। और ये जो मील होने वाली है ये किसको सपोर्ट करेगी? पोल्ट्री इंडस्ट्री को, जो हमारे आ, मतलब कि जो चिकन्स वगैरह हैं, जो भी मुर्गा है उसको खाने के लिए चीज़ें चाहिए होती हैं, वो यहाँ पर इस सोया को खिलाएंगे, सोयाबीन को खिलाएंगे। अब यहाँ पर ये सारी सोयाबीन को क्यों खिलाया जा रहा है इसको हम लोग समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि लगभग इससे क्या होगा, इससे काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा जिन्होंने भी यहाँ पर ये फार्म्स के अंदर ये मुर्गे वगैरह पाल रखे हैं, ठीक है, जिनका भी एक तरीके से इसके रिगार्डिंग लिवलीहुड चल रहा है तो उनको फ़ायदा होगा, उसको हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पे आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर बोला गया है, गवर्नमेंट ने अलाउ किया जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, एक तरीके से आप कह सकते हो जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सोया है, ठीक है, सोया मील, सोयाबीन है एक तरीके से। अब यहाँ पर क्या है, इसका इम्पोर्ट किया जाएगा और क्या होगा, इस ये क्रश्ड सोयाबीन है, इसको पोल्ट्री फीडिंग की तरह इस्तेमाल किया जाएगा। पोल्ट्री फीडिंग मतलब जो ये मुर्गे हैं इनको ये खिलाया जाएगा, ठीक है। अब मुर्गे मुर्गी हैं इनको सबको खिलाया जाएगा और एक तरीके से सोया मील है तो इनको फ़ायदा भी होगा जो ये चिकन है, प्लस उसके बाद यहाँ पर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा सस्ती भी मिल जाती हैं। आपको मालूम होगा सोयाबीन है कितना सस्ता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो एनवायरमेंटलिस्ट है उनका कंसर्न यह है कि आप लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या जो जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड्स हैं ये इनको नहीं खिलाओ, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा फिर ये जो इंसान है, जो ह्यूमन बीइंग है, वो चिकन खाएगा तो हो सकता है यहाँ पर कुछ कंसर्न देखने को मिल जाए, क्योंकि अभी स्टडीज़ ऐसी कुछ नहीं है जो कि प्रूव करें कि हाँ जेनेटिक जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप फूड्स हैं वो फ़ायदेमंद ही होंगे। तो यहाँ पर ये कुछ चीज़ें जो है प्रूवन नहीं है, तो अभी प्रूवन होने में टाइम लगेगा। तो इस चीज़ को लेकर यहाँ पे एनवायरमेंटलिस्ट ने अपना कंसर्न दिखाया है। बट फिर भी यहाँ पर बोला गया जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है ना उसकी बहुत बुरी हालत हो गई है पिछले कुछ डिजास्टर्स के बाद में। पिछले एक डेढ़ साल के अंदर बहुत बुरा हाल हुआ है। जनवरी 2020 के अंदर एक रूमर फैल चुकी थी, कोविड नाइन्टीन जो है ये फैलता है किससे? चिकन खाने से, सबको मालूम होगा, ये एक रूमर फैल चुका था। उसकी वजह से जो चिकन की डिमांड है वो पूरी तरह से क्रैश हो गई थी और ये पोल्ट्री मार्केट है वो पूरी तरह से डाउन पहुंचा। उसके बाद आपको मालूम होगा एवियन इन्फ्लुएंजा आ गया, ठीक है, और भी दूसरे क्रैशेस आ गए जिसकी वजह से एवियन इन्फ्लुएंजा आ गया कि हाँ चिकन से ये इन्फ्लुएंजा हो रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो उसकी वजह से वापस से ये सब चीज़ें ख़त्म हो गई, वापस से जो है ये आप कह सकते हो मार्केट डाउन हो गया। तो जो ये पोल्ट्री है ना, इसका जो खाना है ये पहले वाला जो खिलाते थे वो बहुत महंगा बैठता था। अभी यहाँ पर जो ये सोयाबीन है, जेनेटिकली मॉडिफाइड सोयाबीन, इससे यहाँ पर काफ़ी हद तक इनको फ़ायदा मिलेगा। चौंतीस या छत्तीस रुपये किलो यहाँ पर ये इनको फूड मिल रहा है, तो आप कह सकते हो इनका पैसा भी बच रहा है, प्लस जो है, आ, जो है आप कह सकते हो कि क्वालिटी प्रोडक्ट भी मिल रहा है और इससे कोई नुकसान भी नहीं होगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नाउ अभी यहाँ पे क्या है ना, आपने एक वर्ड सुना होगा, वो वर्ड है जेनेटिकली मॉडिफाइड। अब ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या होता है मैंने काफ़ी बार बता भी चुका हूँ आप लोगों को, यहाँ पे मैं फिर से बता देता हूँ। हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, ये सारे जितने भी नोट्स मैंने अभी आप लोगों को दिखाए थे, जैसे हमने मैन और ह्यूमन का कॉन्फ्लिक्ट पढ़ा था और भी बहुत सारी चीज़ें पिक्चर हमने देखी थी, वो सब आपको देखो पीडीएफ पर मिल जाता है। उसका एक टेलीग्राम चैनल है Deepak Yadav Education नोट्स वाला, उसको जाकर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको सारे ये पिक्चर्स वगैरह जितनी भी चीज़ें वो सब मिल जाती हैं, ठीक है। इसका लिंक अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला हुआ है, वहाँ से भी जाकर आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हो। चलो बात करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में। तो ये जीएम क्रॉप क्या होती है, एक ऐसी क्रॉप, ठीक है, जिसको जीन आर्टिफिशियली इंसर्ट किया जाता है, जिसके अंदर मतलब एक क्रॉप है which has a gene artificially inserted into it. मान लो यहाँ पे एक क्रॉप यह है, ठीक है, और एक क्रॉप यह है, तो क्या होगा, इसकी जीन को आर्टिफिशियली इसके अंदर इंसर्ट किया जाएगा, ठीक है, नई चीज़ देखी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर जब इसको इंसर्ट किया जाएगा तो जो नया क्रॉप निकल कर आएगा, जो नई नई फसल पैदा होगी ना, अब यहाँ पर इसकी जीन इसके अंदर इंसर्ट करने का जो नई फसल पैदा होगी वो एक अलग ही प्रजाति की अलग ही स्पीशी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड सिस्टम। उसके बाद आज के टाइम पर इंडिया के अंदर क्या क्रॉप है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप? बिल्कुल है, आपको बीटी कॉटन देखने को मिलेगा, बीटी ब्रिंजल देखने को मिल जाएगा, ठीक है, ये सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स ही देखने को मिलती हैं। ओके, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो पेज नंबर 13 है, एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, पेज नंबर 14 पर भी एडवर्टीजमेंट भरा हुआ है, इनको आप लोग टोटली स्किप कर सकते हो। उसके बाद पेज नंबर 15 पर आएंगे, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल है, बोला गया है are the Taliban on the brink of victory, क्या तालिबान जीत पर है? ये क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया पेज नंबर 1 के ऊपर अफगानिस्तान और तालिबान के बीच में क्या इशू चल रहा है। तालिबान जीत पर है, बिल्कुल यहाँ पे जीत पर देखने को मिल जाएगा। वो क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये लिस्ट देख सकते हो कि कितनी सारी जगह है जिनके ऊपर तालिबान कब्जा कर चुका है। 6 अगस्त को जरंज के ऊपर, 8 अगस्त को सारे पॉल के ऊपर, कुंदूज के ऊपर, तालुकन के ऊपर, फिर उसके बाद 9 अगस्त, 10 अगस्त, 11, 12, 13। उसके बाद आप कह सकते हो कि अभी ये कल तक की न्यूज़ है, 13 अगस्त तक जो है बहुत सारे एरियाज़ के ऊपर कब्जा कर चुका है तालिबान। तालिबान रैपिडली इंक्रीज़ हो रहा है और कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा खतरा बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो हो सकता है यहाँ पर तालिबान की विक्ट्री हो, बट यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ अभी भी हैं जो कि यहाँ पे चाहेंगी इस मुद्दे में उतरना और जो है इन चीज़ों को सॉल्व करना। तो यहाँ पर देखते आने वाले टाइम पर ये हम लोग को कैसे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अभी के लिए इसमें इतनी ही चर्चा हो रही है कि इतने इतनी जगह पर कब्जा कर चुका है, तो देखते आने वाले टाइम पर हम लोगों को किस प्रकार से चीज़ें देखने को मिलती हैं। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल है, no need for further W H O virus origin probe China. यार ये क्या मुद्दा है <laughs> इसको समझो। देखो है क्या ना कि आ, मतलब डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अभी हाल ही में तो एक इन्वेस्टिगेशन करी थी चाइना में जाकर कि यहाँ पे लगता ही है कि कोरोना जो है चाइना से निकल कर आया है, ये चाइनीज़ वायरस है, ठीक है, सबको ही पता है ये। अब यहाँ पे सबको ही लगता है। तो यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि हम लोग एक इन्वेस्टिगेशन करेंगे इस चीज़ को लेकर, जहाँ पे वुहान हो गई, वुहान की लैब हो गई जहाँ से वायरस निकल कर आए, हम लोग अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करेंगे और प्रॉपर जो है चीज़ों को लेकर आएंगे सामने।
अब क्या हुआ, इन्वेस्टिगेशन कर ली थी उन्होंने उस समय, लेकिन अब आप कह सकते हो फिर से यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करने की बात करी गई है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने फिर से यहाँ पे गुहार लगाई है कि रिन्यू इन्वेस्टिगेशन करी जाएगी कोविड नाइन्टीन की ओरिजिन के ऊपर। यहाँ जो ये वायरस है ये चाइना से निकल कर आया है, तो यहाँ पर जो ये नया इन्वेस्टिगेशन करने की बात करी गई है, चाइना ने इसको मना कर दिया है। चाइना का स्टेटमेंट है कि देखो यार अब यहाँ पर और कोई वायरस ओरिजिन को लेकर इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही दुनिया भर कह रही है कि चाइनीज़ वायरस है ये, तो <laughs> यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। मतलब अब चाइना भी मना कर रहा है इस चीज़ को कि इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी है। पहले यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करी थी और डब्ल्यू एच ओ ने ये बोला था कि देखो यहाँ पर ऐसा कोई इस प्रूफ नहीं दिखा था कि हाँ ये जो वायरस है ये चाइना से निकल कर आया हो। पहले यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने ऐसा स्टेटमेंट दिया था, बट अभी आज के टाइम पर वापस से ये इन्वेस्टिगेशन करना मांग रहे हैं, तो उसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यार हमने एक आर्टिकल पीछे छोड़ दिया था जिसके ऊपर हमने थंबनेल बनाया हुआ था। तो आर्टिकल के अंदर चर्चा ये हो रही थी, असम असेंबली ने काउ प्रोटेक्शन बिल को पास कर दिया है, तो आपको ध्यान रखना है, और वो बिल है असम कैटल प्रिजर्वेशन बिल 2021। देखो यहाँ पे चीज़ें पूरी तरह से बैन नहीं है, जो बीफ है एक तरीके से बीफ को भी बैन कर दिया गया है, लेकिन बहुत सारी जगह पर बैन नहीं किया गया है। कौन कौन से एरियाज़ के अंदर बैन किया गया है तो आपको ये समझना है, ठीक है। मान लो कोई टेम्पल है इस वाले एरिया में, तो इस टेम्पल के फाइव किलोमीटर रेडियस में इर्द गिर्द पाँच किलोमीटर कहीं पर भी बीफ का जो सेल परचेज नहीं होगी, ऐसा यहाँ पे इस बिल के अंदर बोला गया है। और दूसरी चीज़, कोई कम्युनिटी ऐसी है जो कि इस बीफ को या फिर इन सब चीज़ों को नहीं खाती है, वेजिटेरियन कम्युनिटी है, वहाँ पर ये चीज़ चलती नहीं है, तो क्या होगा वहाँ पर भी इस बीफ का सेल परचेज नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। या फिर और दूसरी कम्युनिटी हो गई, ठीक है, जो भी लोग रह रहे हैं हिंदू, जैन, सिख, वहाँ पर भी ये नॉन बीफ ईटिंग कम्युनिटीज़ है, वहाँ पर भी इस बीफ का इस्तेमाल नहीं होगा, इसका सेल परचेज नहीं देखने को मिलेगा। इन सब चीज़ों के ऊपर प्रोहिबिशन लगाया गया है इस बिल के अंदर। ओके, तो आपको ध्यान रखना है। अगर यहाँ और काउ को पूरी तरह से बैन किया गया है, देखो काउ की स्लॉटरिंग तो बिल्कुल नहीं होगी, जो ये बीफ है बीफ चल सकता है, जो बीफ है यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, बट यहाँ पर रीजंस मैंने आपको कंडीशंस बता दी। कंडीशंस क्या है, टेम्पल के पाँच किलोमीटर के रेडियस के आसपास कहीं पर भी ये बीफ नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है, इसकी सेल परचेस नहीं होगी। उसके बाद दूसरा यहाँ पे ये बताया गया जो भी नॉन बीफ ईटिंग कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, तो उनके आ, उनके जो कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पे वो लोग रह रहे हैं वहाँ पर भी ये बीफ का सेल परचेज नहीं देखने को मिलेगा। तो ये बदलाव हुआ है आसाम के अंदर, ये एक तरीके से काउ प्रोटेक्शन बिल को लेकर काउ को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया गया है। ओके, बढ़ते हैं आगे, चलते हैं बिजनेस सेक्शन पर। नवादे पेज नंबर सिक्सटीन बिजनेस पर, और यहाँ पर क्या है, इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल का डिस्कशन होगा। तो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो ये वाला आर्टिकल है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जुलाई का जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ता हुआ नजर आया है, ठीक है, एक्सपोर्ट बढ़ा है प्लस इंपोर्ट भी इंक्रीज हुआ है। तो आप देख पाओगे एक्सपोर्ट जो है 49.9% से देखने को मिला और जो है इंपोर्ट जो है सर्ज हुआ है 63% से। तो आपको ध्यान रखना है। अब इससे क्या होगा, जब हमारी कंट्री का एक्सपोर्ट इंक्रीज हो रहा है, ऑब्वियस बात है इससे फ़ायदा होगा।
मतलब जो हमारी कंट्री है उसने क्या किया, ज़्यादा प्रोडक्शन किया, ज़्यादा एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट करेंगे पैसा हमारे पास ज़्यादा आएगा तो एक्सपोर्ट इंक्रीज़ हुआ, प्लस इंपोर्ट भी इंक्रीज़ हुआ है, इंपोर्टिंग भी करी है, लेकिन कंट्री के एक्सपोर्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। लगभग यहाँ पे 49.9% से इंक्रीज़ हुआ है, 35.43 बिलियन तक का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है जुलाई वाले सेक्टर में। आपको ध्यान रखना है पहले भी हमारा जून में भी एक्सपोर्ट इंक्रीज़ हुआ था, जुलाई के अंदर भी एक्सपोर्ट इंक्रीज़ हुआ है। और ख़ासकर ये आप कह सकते हो इंजीनियरिंग हो गई, पेट्रोलियम हो गया, ज्वेलरी हो गई, इन सब चीज़ों के अंदर जो है ये ग्रो होता हुआ नज़र आया है, ठीक है। उसके बाद इंपोर्ट भी बढ़ा है लगभग 63% से, और यहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि एक तरीके से इंपोर्टिंग करी गई है। तो ये दोनों चीज़ें के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा डेटा आपको याद नहीं करना होता है इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से, जैसे कि आप यहाँ पे हर महीने का क्या डेटा याद करते रहोगे, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे सिर्फ हम लोग कंडीशन समझ रहे हैं। एक बार हमारे दिमाग में आइडिया आ चुका है कि हाँ जुलाई का एक्सपोर्ट सिनेरियो क्या गया है और इकोनॉमी के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ता है। एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा जब किसी, जब हमारी जब, जब किसी कंट्री का एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल है, ये वाला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। चर्चा हो रही है व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी के बारे में। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला ये जो व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी है ये प्रमोट करेगी सर्कुलर इकोनॉमी को, ठीक है। मतलब कि इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूशन होगा, वो कैसे होगा, तो इस स्कीम के थ्रू यहाँ पे क्या होगा, लगभग दस हज़ार करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट आने वाला है और इससे जो जॉब्स वगैरह भी इंक्रीज़ होती हुई नजर आएंगी। तो आपको मालूम होगा एक व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी लेकर आई गई थी, अब इसको प्रमोट किया जाएगा, अब इसको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। ये पॉलिसी क्या थी हम लोग इसको समझ लेते हैं, ये हमारे एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पर बोला गया है कोई व्हीकल बहुत पुराना हो चुका है, लगभग 20 साल हो चुके हैं, आपके पास कोई गाड़ी है वो 20 साल पुरानी हो चुकी है, खटारा हो चुकी है, बेकार है, ठीक है, पोल्यूशन बहुत करती है। तो क्या करना है आपको, उसको स्क्रैपेज करवाना है, उसकी उसको भंगाड़ में डाल दो और उसके बाद एक नई गाड़ी ले लेनी है। अब यहाँ पे सरकार इस चीज़ में मदद करेगी, ठीक है। यहाँ पे क्या है, कोई व्हीकल है 20 साल से ज़्यादा पुराना हो चुका है, अनफिट है बिल्कुल, अब यहाँ पर इसका सर्टिफिकेशन होगा नहीं, यानी हेल्थ जो सर्टिफिकेशन है उसका वो होगा नहीं, उसको डी रजिस्टर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर 20 साल पुराना है, अनफिट है, तो फिर आपका दोबारा से जो सर्टिफिकेशन होता है वो यहाँ पे होगा नहीं, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेशन इसके अंदर, तो इसको एक तरीके से हटा दिया जाएगा, डी रजिस्टर कर दिया जाएगा। और जो भी रजिस्टर्ड ओनर होंगे, ठीक है, और वो क्या करेंगे, एक तरीके से यहाँ पर अपने जो व्हीकल्स हैं, ठीक है, उनको एक तरीके से स्क्रैपिंग फैसिलिटी के अंदर भेजेंगे। मान लो यहाँ पर क्या होगा, देखो होगा क्या, मान लो जब आपका व्हीकल अनफिट है तो उसको स्क्रैपिंग के लिए भेजा जाएगा, बंगाल में डाल दिया जाएगा। अब बंगाल में डाल दिया जाएगा तो उसके बाद आप लोगों को ऑब्वियसली बात है दूसरी गाड़ी चाहिए होगी। दूसरी गाड़ी जब आप परचेज़ करोगे उसमें आपको बहुत सारे इंसेंटिव्स मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे मान लो फोर, चार से छः परसेंट तक एक्स शोरूम पे प्राइसेस पर मिलेगा नया व्हीकल। उसके बाद टैक्स के अंदर बहुत ज़्यादा छूट मिल जाएगी नए व्हीकल के ऊपर, ठीक है। या फिर आपको डिस्काउंट चाहिए तो न्यू व्हीकल्स के ऊपर डिस्काउंट यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। साथ ही साथ जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस वगैरह होती है वो भी माफ़ कर दी जाएगी। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ये हेल्प करती हुई नजर आएगी इस स्क्रैपिंग पॉलिसी के अंदर। मतलब यह है पोल्यूशन को कम किया जाए, जो भी पुरानी गाड़ी है उनको हटाओ, उनको साइड में करो, और जो है इससे क्या होगा, नई गाड़ी प्रमोशन होगा, और न्यू व्हीकल्स के अंदर प्रमोशन होगा और इससे जो है आने वाले टाइम पर हमारी इकोनॉमी के अंदर बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देखने को मिलने वाला है और जो इन्वेस्टमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा आता हुआ नज़र आएगा। इन्वेस्टमेंट का अट्रैक्शन होगा, इन्वेस्टमेंट आएगा, ऑब्वियसली बात है, फिर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ती हुई नजर आएंगी, रोज़गार बढ़ेगा, रोज़गार बढ़ेगा तो लोगों का जो लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड है, रहन रहन सहन का तरीका है वो भी इंक्रीज़ होगा, मतलब इकोनॉमी कहीं ना कहीं इकोनॉमी के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। अब जब उनकी व्हीकल स्क्रैप हो जाएगा पूरी तरह से, मतलब व्हीकल ख़राब है तो उनको सर्टिफिकेशन एक मिल जाएगा, उस सर्टिफिकेशन का इस्तेमाल कर कर वो एक तरीके से बहुत सारे बेनिफिट्स उठा सकते हैं, बहुत सारे इंसेंटिव्स ले सकते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था जब भी वो नए व्हीकल परचेस करेंगे तो ऑब्वियसली बात है नया व्हीकल परचेस करेंगे ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर भी बूम देखने को मिलेगा। ओके, अब बढ़ते हैं हम लोग एडिटोरियल सेक्शन की तरफ। लेकिन देखो यार एडिटोरियल आज मैं डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है, परेशान बिल्कुल मत होना, मुझे लगता है कि आप गुस्सा हो गए होगे, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे क्या है, कल संडे है, कल मैं आपका यहाँ पर डिस्कशन करूँगा, ठीक है। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट आज मैं एडिटोरियल यहाँ पे सच में पढ़ नहीं पाया, ठीक है, तो कोल्ड वगैरह हो रहा था इस चक्कर में पढ़ नहीं पाया। यहाँ पे एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिल जाएगा, इसमें रिफॉर्म्स के बारे में चर्चा हो रही है। उसके बाद नीचे एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर इस आर्टिकल का मैं डिस्कशन ऑलरेडी कर चुका हूँ, मैं आपको नोट्स भी दे चुका हूँ, डोंट वरी, कल फिर डिस्कशन करूँगा। यूएनएससी के अंदर अब एक डिबेट हुआ है मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर, उसको लेकर आर्टिकल है कि बहुत बेहतरीन स्टेप उठाया गया है। उसके बाद अफगान ट्रेजेडी के बारे में चर्चा हो रही है, तो अफगान ट्रेजेडी के को लेकर अफगानिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन है, अभी हम लोगों ने तीन आर्टिकल डिस्कस किए हैं। उसके बाद कल मैं फिर से आप लोगों को पूरा सिचुएशन बताऊँगा, ये अफगानिस्तान की हिस्ट्री के बारे में कवर करेंगे, ये शुरुआत कैसे हुआ है, सब कुछ पूरा का पूरा मामला। उसके बाद यहाँ पर हम लोग समझेंगे कि ये आज के टाइम पर ये क्राइसिस कैसे इतने बढ़ कैसे गए हैं, कितना पुराना मामला है, पूरी हिस्ट्री को हम लोग कवर करेंगे। ओके, तो बिल्कुल भी यहाँ पे देखो क्या है ना, अभी यहाँ पे चालीस मिनट ऑलरेडी हो चुके हैं, वीडियो और लंबा हो जाएगा, कम से कम बीस मिनट तो चाहिए इन एडिटोरियल्स को डिस्कस करने के लिए, पूरा वीडियो एक घंटे का हो जाएगा। और दूसरी बात जो है, मैं जल्दी जल्दी में प्रोडक्टिविटी ख़राब नहीं करना चाहता, मैं जल्दी जल्दी पढ़ के ऊपर ऊपर से यहाँ पे इस आर्टिकल को ख़त्म नहीं करना चाहता, इसको हम लोग डीपली कवर करेंगे। जो नोट्स मेरे से पॉसिबल हो पाते हैं रिगार्डिंग रेडीमेड नोट्स देना आपको देना, वो मैं यहाँ पर पूरी पॉसिबिलिटी से वो काम करता हूँ। सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी हैं। जिसको न्यूज़पेपर के पीडीएफ में ये नोट्स नहीं मिल रहे हैं वो जाके टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके वहाँ से ले सकता है, ठीक है। जहाँ पर भी आपको कंफर्टेबिलिटी हो वहाँ से आप लोग इन चीज़ों को ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, कल संडे है, कल वैसे भी संडे है, कल एडिटोरियल नहीं आएंगे, कल साइंस एंड टेक का पोर्शन डिस्कस करेंगे और फिर उसके बाद हम लोग अपना ये वाला आर्टिकल को अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे, ताकि जो है इसका एक इंप्रेसिव वे में हम लोग इस्तेमाल कर सकें अपने मेन आंसर राइटिंग में। ओके, तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, आपको मालूम होगा हमने पिछले बार भी कितने आर्टिकल छोड़े थे लेकिन सबको कवर कर दिए हैं। तो ये मेरी जिम्मेदारी होती है, मैं डेली बेसिस पर जो भी छूटता है वो मैं कवर करता हूँ, ठीक है, वो मेरी ड्यूटी है कवर करने की, तो आप लोग टेंशन मत लो, वीडियो जितना देखा है वो सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। हाँ, एक चीज़ और ये बता दूँ कि देखो हम लोग ना पूरे न्यूज़पेपर में सिर्फ और सिर्फ एडिटोरियल के ऊपर फोकस करें, बिल्कुल नहीं, या फिर सिर्फ और सिर्फ हम लोग जो सारी न्यूज़ हैं बाकी वाली उनके ऊपर फोकस करें, बिल्कुल नहीं, आपको दोनों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा और बराबर फोकस करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने स्क्रैपिंग पॉलिसी के बारे में बताया, ठीक है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बताया, तो मैं आपको एक मतलब एक एग्जांपल ये देता हूँ। अभी हमने हाल ही में एक आर्टिकल डिस्कस किया था, किस चीज़ को लेकर मुझे ध्यान नहीं आ रहा, फास्ट ट्रैक कोर्ट को लेकर, ठीक है, और मैंने आपको फास्ट ट्रैक कोर्ट के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई थी। उसके बाद जब ये मैंने अलग अलग कोचिंग के मटीरियल्स देखे, शाम के शाम को वो लोग अपलोड करते रहते हैं ना, तो जब मटेरियल देखे तो उसके अंदर चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है, जो हम लोग ऑलरेडी सुबह डिस्कस कर चुके हैं, बहुत सारे जो नोट्स मैं आपको दे चुका हूँ वो एग्जैक्टली वो चीज़ें वहाँ पर उन मैगजीन्स के अंदर देखने को मिल रही हैं, उन वेबसाइट्स के ऊपर देखने को मिल रही हैं। तो मतलब कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सही रास्ते पर हम लोग चलते हुए नजर आ रहे हैं। तो थोड़ा बहुत फोकस करते रहो, मेरी कोशिश और रहेगी मैं और बेहतरीन कंटेंट दे सकूँ, मैं और भी बहुत सारे जो है आपको ये नोट्स वगैरह प्रोवाइड करवा सकूँ, तो मेरी कोशिश तो यही है, तो इसके ऊपर फोकस करूँगा। और मंडे से आपका टाइम टू टाइम लेक्चर आने वाला है, तो मंडे से मेरा फोकस ये रहेगा कि मॉर्निंग में ही अपलोड कर दिया जाए, लगभग सात बजे से पहले पहले कोशिश रहेगी, तो कोशिश मेरी यही रहने वाली है। और इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त फिर, और इसकी टेंशन मत लेना आर्टिकल की, ये मैं कल डिस्कस करने वाला हूँ। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।